इस मॉड्यूल में हम Validity वाली गुफ्तगू को आगे बढ़ाते हुए जो दूसरी एविडेंस या दूसरी टाइप ऑफ Validity मैंने आपको जिक्र की थी जो ज़रूरी है किसी भी रिसर्च टूल के लिए, यानी Construct Validity, इसके कॉन्सेप्ट पे बात करते हैं और देखते हैं कि इसको कैसे टूल डेवलपमेंट के वक्त इंश्योर किया जा सकता है। Construct Validity से मुराद ये है कि देखिए, सोशल साइंसेज में और एजुकेशन में भी पर्टिकुलरली हम जब भी कोई चीज़ मेजर करना होती है तो अमूमन वो चीज़ें एब्स्ट्रैक्ट होती हैं अपने नेचर में। मिसाल के तौर पे आप एंजाइटी मेजर करते हैं, टेस्ट एंजाइटी मेजर करना चाहते हैं, आप हैप्पीनेस मेजर करना चाहते हैं, आप वेलफेयर मेजर करना चाहते हैं, आप मोटिवेशन मेजर करना चाहते हैं। तो ये तमाम वो कॉन्सेप्ट हैं जिनका कोई फिजिकल वजूद एग्जिस्ट नहीं करता। यानी ऐसा कोई तरीका नहीं है कि मैं किसी की मोटिवेशन को किसी फीते के ज़रिए नाप सकूं। मैं क्योंकि ये डायरेक्ट नज़र नहीं आती, फिजिकली वजूद नहीं रखती, ये एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है, एक हिडन कॉन्सेप्ट है, लेटेंट कॉन्सेप्ट है, और मैं इसका फैसला कुछ ऐसी चीज़ों को नाप के करता हूँ जो डायरेक्टली मेजरेबल होती हैं और उनसे इन्फर करता हूँ कि ये मोटिवेशन मोटिवेशन थी। ऐसे तमाम कॉन्सेप्ट जो हैं जो कि हिडन होते हैं, लेटेंट भी कह लेते हैं आप इनको, लेटेंट होते हैं या आप कहते हैं जो एब्स्ट्रैक्ट हैं अपनी नेचर में, जिनका कोई फिजिकल वजूद नहीं होता, इनको आप कंस्ट्रक्ट्स कहते हैं। अब जब भी आपको कोई टूल बनाना है और वो इस तरह के किसी कॉन्सेप्ट पे मुश्तमिल होगा, मिसाल के तौर पे मैं आपको एक और सादा जो हम रोज़ इस्तेमाल करते हैं वो मिसाल इंटेलिजेंस मेजर करनी है। अब किसी की इंटेलिजेंस मेजर करने के लिए मेरे पास कोई ऐसा फीता या फुट्टा मौजूद नहीं कि मैं उसके जिस्म से लगाऊं और मुझे पता चल जाए कितना ज़हीन है। तो इंटेलिजेंस को नापने के लिए मुख्तलिफ़ अदवार में मुख्तलिफ़ चीज़ों के ज़रिए नापा गया। मिसाल के तौर पे कि यार वो आदमी जो अच्छा प्रॉब्लम सॉल्वर होता है, जिसके अंदर आर्टिस्टिक सेंस अच्छी होती है, जिसके अंदर रीजनिंग करने की एबिलिटी है, जिसकी कम्युनिकेशन अच्छी होती है, ऐसे लोग ज़हीन होते हैं। तो जिनमें ये चीज़ें जितनी ज़्यादा होंगी उतने ज़हीन हैं। अब देखिए कि ज़हानत, इसका मतलब है एक एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट है। उस कॉन्सेप्ट को नापने के लिए हम कुछ ऐसी चीज़ों को मेजर करते हैं जिनको आप सब कंस्ट्रक्ट कहते हैं, और उनके मेजर करने से इस मेन कंस्ट्रक्ट का पता चल रहा होता है हमें।
तो हम ऐसी चीज़ों को डिफ़ाइन करते हैं सबसे पहले। मैं सबसे पहली ज़रूरत मेरी क्या है कि मैं इंटेलिजेंस को डिफ़ाइन कर दूं, और इसकी डेफिनेशन साफ ज़ाहिर है एक नहीं होगी। आप लिटरेचर पढ़ते हैं तो आपको बहुत सारी डेफिनेशन नज़र आती हैं। तो हम उन डेफिनेशंस को कैसे जज करते हैं कि कौन सी इस्तेमाल होनी चाहिए या कौन सी दुरुस्त है, हम उनकी थ्योरीज में चले जाते हैं। जहाँ से वो कॉन्सेप्ट या कंस्ट्रक्ट ओरिजिनेट हुआ होता है, हम उस उस थ्योरी पे चले जाते हैं और उस थ्योरी में से इन्फर करते हैं कि इंटेलिजेंस को इसने किस तरह से डिफाइन किया है, और फिर हम उस मेन कंस्ट्रक्ट के सब कंस्ट्रक्ट्स आइडेंटिफाई करते हैं, उन सब कंस्ट्रक्ट्स को डिफाइन करते हैं और उस उन डिफाइंड चीज़ों के मुताबिक फिर आगे हम टूल डेवलपमेंट के प्रोसेस में चले जाते हैं। जब हम इस प्रोसेस को फॉलो करते हैं तो इसको चेक करने के लिए कि आपका टूल जो है वो कंस्ट्रक्ट वैलिड है या नहीं है, तो हम दो तरीक़ों से देखते हैं। हम एक उस टूल की कन्वर्जेंट वैलिडिटी निकालते हैं और एक उसकी डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी निकालते हैं। कन्वर्जेंट से मुराद यह है कि एक टूल मैंने बनाया और कोई पहले से एस्टेब्लिश टूल है, मैंने इंटेलिजेंस मेजर करने का एक टूल बनाया, अब इसी तरह इंटेलिजेंस मेजर करने का कोई और एक स्टैंडर्डाइज्ड टूल मौजूद है जो एस्टेब्लिश्ड है, जो पहले से टेस्ट हो चुका हुआ है और पता है कि ये मेजर करता है इंटेलिजेंस को, उसके बारे में लोगों को यकीन है। तो मैं अपना टूल जो मैंने बनाया था और जो किसी और ने बनाया हुआ एस्टेब्लिश टूल है, किसी शख्स को दोनों देता हूँ ताकि वो इनको सॉल्व करे, इन पे अपने सवालात के जवाबात दे। और फिर मैं अपने टूल पे आए हुए स्कोर और दूसरा जिसको मैं कह रहा था कि ये एस्टेब्लिश टूल है, ये स्टैंडर्डाइज टूल है, उस पे आए हुए स्कोर के दरमियान कोरिलेशन निकालता हूँ। तो और अगर ये कोरिलेशन हाई होता है तो मैं कहता हूँ कि ये कन्वर्जेंट वैलिडिटी है, यानी मेरा टूल जो मेजर कर रहा है वही दूसरा टूल भी मेजर कर रहा था, इन दोनों के दरमियान हाई कोरिलेशन था। तो मैं एक इसको एविडेंस के तौर पे यूज़ करता हूँ कि अगर आप ये मानते हैं कि वो जो दूसरा एस्टेब्लिश टूल है वो इंटेलिजेंस को मेजर कर रहा था, तो फिर इसका मतलब है अगर दोनों पे स्कोर एक जैसा आया तो फिर जो मेरे वाला टूल है ये भी इंटेलिजेंस को ही मेजर कर रहा था। सो मैं इस तरीके से कन्वर्जेंट वैलिडिटी के ज़रिए से ये एस्टेब्लिश करता हूँ। दूसरा जो सबूत इसमें आप इकट्ठा करते हैं वो है डिस्क्रिमिनेंट वैलिडिटी वाला, कि आप अपने कंस्ट्रक्ट पे तो डाटा लेते ही हैं, जो मैंने टूल बनाया वो इंटेलिजेंस का था, अब मैं कोई और टूल लेता हूँ जो इंटेलिजेंस नहीं मेजर करता, मिसाल के तौर पे जो टाइम मैनेजमेंट को मेजर करने का टूल बना हुआ है वो ले लेता हूँ।
अपने टूल पे किसी से फिल करवाता हूँ, उन ग्रुप से एक ग्रुप को दे के अपना टूल फिल करवाता हूँ और वो दूसरा टूल फिल कर, और दोनों के स्कोर्स के दरमियान अगर रिलेशनशिप कमज़ोर रहे या ना रिलेशनशिप निकले तो मैं ये इस्टेब्लिश करता हूँ कि देखिए क्योंकि ये दो डिफरेंट चीज़ों को मेजर कर रहे थे लिहाजा इनके दरमियान कोरिलेशन नहीं है। ये इसका मतलब है कि ये मेरा टूल डिस्क्रिमिनेट कर पाता है कि इंटेलिजेंस में और दूसरे कंस्ट्रक्ट के दरमियान। सो, आप इस तरीके से दो मुख्तलिफ़ तरह के एविडेंसेस कलेक्ट करके ये आर्गूमेंट बिल्ड करते हैं कि आपका टूल जो है वो Construct Valid है। इसकी मिसाल मैंने आपके सामने ये रखी है। अब देखिए कि सबसे पहले आपने एक कंस्ट्रक्ट लिया और उसके सब कंस्ट्रक्ट्स आइडेंटिफाई कर लिए। मसलन ये जो टूल जिसका ये टेबल बना हुआ है, ये टूल लोगों के अंदर उनकी जो टीचिंग स्किल्स हैं उसको मेजर करने के लिए था। उसमें अगर आप लिस्ट देखें तो लिखा हुआ है कंटेंट एक्सपर्टीज होनी चाहिए टीचर में, क्लासरूम एक्टिविटीज़ करवाता हो, उसको स्टूडेंट्स को इन्वॉल्व करने का पता होना चाहिए और सो ऑन। आखिर में लिखा है कि वो स्टूडेंट की लर्निंग असेसमेंट भी कर सकता हो। फिर अगले कॉलम में इनमें से हर एक को डिफाइन कर दिया, यानी मेन कंस्ट्रक्ट था टीचिंग स्किल, ये जो लिस्ट हुए हुए हैं पहले कॉलम में ये सारे इसके सब कंस्ट्रक्ट थे, उनमें से हर सब कंस्ट्रक्ट को डिफाइन किया, डिफाइन करने के बाद उस पर आइटम बनाए और वो आइटम की तादाद लिखी हुई है और उससे आगे उन आइटम्स में से एक एक आइटम की मिसाल के तौर पे मैंने आपके सामने रखा कि इस कंस्ट्रक्ट को मेजर करने के लिए ये एक आइटम था। सो, आप इस तरह का एक टेबल अपने पास बनाते हैं जब भी आप किसी ऐसे कंस्ट्रक्ट को मेजर करना चाहते हैं जो हिडन या लेटेंट होता है, जो डायरेक्टली मेजरेबल नहीं होता, तो आप उसके सब कंस्ट्रक्ट आइडेंटिफाई करके उनका स्कोप तय करके उस पर आइटम डेवलप करते हैं और फिर ऑब्वियसली पायलटिंग और उसके फिर रिलायबिलिटीज़ वगैरह मेजर करते हैं। अगर वो ठीक आ जाती हैं तो आप कहते हैं कि मेरा टूल जो है अब ये Construct Valid हो गया है। सो, इस तरीके से आप Construct Validity के प्रोसेस से अपने टूल को गुजारते हैं।